हाय फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? आज हम बात करेंगे चुकंदर के बारे में। आज हम आपको बताएंगे कि चुकंदर गर्म होता है या ठंडा, इसे हमें कब खाना चाहिए। चुकंदर का सेवन सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद माना जाता है। यह पोषक तत्वों से भरपूर होती है और स्वास्थ्य संबंधी अनेक लाभ प्रदान करती है। चुकंदर में iron, vitamin B six, potassium, magnesium जैसे ज़रूरी पोषक तत्व तो मौजूद होते हैं। शरीर में खून की कमी को दूर करने के लिए चुकंदर का सेवन बहुत ही प्रभावी माना जाता है। लेकिन क्या सभी के लिए चुकंदर का सेवन करना फ़ायदेमंद होता है? बहुत से लोग अक्सर पूछते हैं, चुकंदर ठंडी होती है या फिर गर्म होती है, चुकंदर का सेवन किन लोगों को करना चाहिए या फिर किस लोगों को नहीं करना चाहिए। इसके बारे में जानने के लिए हम आज आपसे बात करेंगे या आपको बताएंगे। वैसे तो चुकंदर की तासीर ठंडी होती है, इसलिए चुकंदर का सेवन करते समय कुछ सावधानियां बरतने की ज़रूरत होती है। इसलिए चुकंदर का सेवन सुबह और शाम के समय कम करना चाहिए, क्योंकि इस दौरान आपकी पाचन अग्नि कमज़ोर होती है। अगर आप इस समय चुकंदर का सेवन करते हैं तो यह आपकी पाचन अग्नि को धीमा करती है, जिससे शरीर में कफ की अधिक समस्या हो सकती है। साथ ही इससे पाचन संबंधी समस्याएं भी हो सकती हैं। अगर सर्दी जुकाम है तो आपको चुकंदर का इस्तेमाल करना चाहिए कि नहीं? जी हाँ, चुकंदर की तासीर ठंडी होती है, इसलिए अगर आपको सर्दी या जुकाम है तो आपको चुकंदर का सेवन करने से बचना चाहिए, क्योंकि इस समय कफ बढ़ सकता है, इसलिए इसे खाने से बचना चाहिए। लो ब्लड प्रेशर वाले लोगों को चुकंदर खाना चाहिए या नहीं? अगर ब्लड प्रेशर के मरीज़ चुकंदर का सेवन करते हैं तो इससे ब्लड प्रेशर और भी कम हो सकता है, इसलिए लो ब्लड प्रेशर वाले लोग चुकंदर खाने से बचें या फिर डॉक्टर से सलाह लेकर ही खाएं। एलर्जी होने पर चुकंदर खाना चाहिए कि नहीं? अगर किसी व्यक्ति को चुकंदर से एलर्जी है तो चुकंदर का सेवन करते समय त्वचा पर चकत्ते पड़ सकते हैं, इसलिए अगर आपको एलर्जी है चुकंदर से तो आप उसे ना खाएं। डायबिटीज़ वाले लोग चुकंदर का सेवन करें या नहीं? डायबिटीज़ वाले लोगों को भी चुकंदर का, सबसे पहले तो चुकंदर का ग्लाइसेमिक इंडेक्स हाई होता है, जिससे यह ब्लड प्रेशर शुगर में स्पाइक का कारण बन सकती है। डायबिटीज़ रोगियों को डॉक्टर के परामर्श के बिना चुकंदर का सेवन नहीं करना चाहिए। किडनी स्टोन वाले लोग चुकंदर में ऑक्सलेट की मात्रा ज़्यादा होती है। अगर पथरी के रोगी इसका अधिक सेवन करते हैं तो उनकी स्थिति अधिक गंभीर हो सकती है। एक्सपर्ट की माने तो हमें बताते हैं कि चुकंदर का सेवन शरीर में खून की कमी और कब्ज के मरीज के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। बस आपको चुकंदर का सेवन करते समय थोड़ा सावधानियाँ बरतने की ज़रूरत है। उन लोगों को चुकंदर का सेवन नहीं करना चाहिए जिनकी पाचन अग्नि कमज़ोर है। अगर आप सेवन कर भी रहे हैं तो आपको कच्ची चुकंदर या सलाद के सेवन करने के बजाय आपको चुकंदर पकाकर या फिर उसे स्टीम करके या उबाल कर खाना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति की पाचन अग्नि कमज़ोर है और पाचन अग्नि भी कमज़ोर है तो वह स्टीम करके चुकंदर का सेवन कर सकते हैं। साथ ही चुकंदर खाने के बाद कुछ लोगों का गला ख़राब हो जाता है और इस स्थिति में आपको चुकंदर स्टीम करके ही खाना चाहिए। तो आज ये थे चुकंदर के खाने के फ़ायदे के बारे में हमने आपको कुछ जानकारी दी। मेरा वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।